हैदरबाद में 27 नॉम्बर को हुए लेडी डॉक्टर के रेप के बाद जलाकर मारने वाले हैवानों को लेकर एक और खुलासा हुआ है वो ये कि इन चारो आरोपियों मेंसे दो आरोपी नो और मैलाओं के साथ भी कुछ ऐसा ही कर चुके थे यानि ये दोनों पहले तो शाजिस रजकरों मैलाओं के साथ दुशकर्म करते और फिर सबूत मिटाने के चक्कर में उन्हें जलाकर मार डालते ये दावा इस केस की जांच करने वाली टीम ने किया है पूस्ताज के दुरान इन दो आरोपियों ने माना था कि उन्होंने नो मैलाओं के साथ रेप करके उन्हें जलाकर मार दिया था वहीं एक सीनिय पुलिस अफसर ने अपने बयान में कहा कि कस्टडी में लेने के बाद हम तेलंगाना और करनाटक हाईवे पर बैलाओं के साथ रेप और जलाकर मारने की 15 गटनाओं में उनकी भूमिका की जांच कर रहे थे इन चार में से दो ने इन में से नो गटनाओं में अपने शामिल होने की बात मान ली थी हम हर एक केस की पुष्टी कर रहे हैं इसलिए अलग-अलग जगों पर हमने जांच करताओं की कई टीम भीजी हैं आपको बता दे कि 27 नवंबर को चारो आरोपियों ने एक वेटनरी डॉक्टर के साथ दुष्कर्म करके उसे जला कर मार डाला था आरोपियों को ग्रिफतार करने के बाद 6 दिसंबर को जब पुलिस सभी को गटना इस्तल पर सीन रिक्रियेट करने के लिए ले गई तो उन्होंने वहाँ से भाग निकलने की कोशिश की इसके बाद पुलिस ने आरोपियों का वहीं एंकाउंटर कर दिया वैसे पुलिस का चोंका दने वाला ये दावात तब आया है जब सरकार ने इस एंकाउंटर की जांच के लिए SIT का गठन करने के निर्देश दिये है टीम खबर अपडेट